नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's Vlog पर। दोस्तों, hybrid hibiscus को कटिंग से लगाया जा सकता है, ऐसा बहुत कम लोगों को यकीन हो रहा था। उनको लगता था कि ये मेरा प्लांट जो है वो मैंने परचेज किया है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये प्लांट जो है ये कटिंग से ही ग्रो हुए हैं और एक नहीं, दो नहीं, तीन प्लांट मेरे जो हैं वो कटिंग से ग्रो हुए हैं। तीन क्या चार हुए थे, एक मैंने किसी को दे दिया, तो अभी मौके पे तीन मेरे पास हैं और कुछ कटिंग्स मैंने अभी हाल में ही और भी लगाई हैं। बशर्ते जो है इन कटिंग्स को लगाने में हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। ये तो मैंने सब परचेज किए हैं, लेकिन ये तो मेरा जो है मदर प्लांट्स जो है अभी मैं उसे भी आप लोगों को दिखाऊंगा, क्योंकि कुछ कटिंग मैं उससे भी लूँगा और कुछ अपने अदर hybrid hibiscus से लूँगा। तो बहुत ईज़िली इनको कटिंग से लगाया जा सकता है। मुझे भी लगता था कि ये कटिंग से नहीं लग सकते, लेकिन इनको कटिंग से लगाने के लिए जब मैंने एक नया तरीका चुना तो बहुत ही ईज़िली ये प्रोपोगेट हो जाते हैं। मैंने कुछ नई कटिंग्स भी अभी लगाई हैं और कुछ अभी लगाकर आप लोगों को दिखाऊंगा भी। hybrid hibiscus को जब हम कटिंग से लगाते हैं तो कुछ ही चीज़ों का हमको ध्यान रखना होता है, जैसा कि हमको बहुत ही सॉफ्ट कटिंग लेनी होती है, बिल्कुल ऊपर का हिस्सा लेना होता है टिप का, जहाँ से ग्रोथ हो रही होती है। और मुश्किल से हमें लगता है दस या पंद्रह दिन लगता है ये स्टेबल हो जाती हैं कटिंग, लेकिन रूटिंग होने में लगभग जो है वो सत्ताईस से अट्ठाईस दिन ले लेती हैं। और सत्ताईस से अट्ठाईस दिन का जो अंतराल होता है उसके अंदर खूब अच्छे से रूट्स इनके अंदर डेवलप हो जाती हैं। कटिंग को लगाने के लिए जो है कोई विशेष सॉइल मीडिया की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। मैं तो इधर उधर जो मेरी मुझे जहाँ भी जगह मिल जाती है मेरे पॉट्स के अंदर, वहीं पर जो है मैं इनको डाल देता हूँ और बहुत ही ईजिली जो है ये लग जाती हैं। इसके पहले मैंने जब ये कटिंग्स लगाई थी और इनको ट्रांसप्लांट किया था, तब भी मैंने आप लोगों के साथ जो है वो शेयर किया था। चलिए सबसे पहले मैं अपने उस प्लांट से कुछ कटिंग ले लेता हूँ, मदर प्लांट से और कुछ दूसरे प्लांट से, और उसके बाद आप लोगों को कटिंग लगा कर दिखाता हूँ। तो यही वो प्लांट है जिससे मैंने अपनी वो कटिंग्स लेकर लगाई हैं। अभी देखिए इसके अंदर एक फ्लावर बिल्कुल वैसा ही जो है वो आ रखा है और बहुत सारी कलियां इसके अंदर जो हैं वो ऑलरेडी बनी हुई हैं। तो हम कुछ कटिंग इसकी इसकी भी लेंगे और कुछ अदर अपने हाइब्रिड प्लांट से लेंगे और आप लोगों को कटिंग लगा कर दिखाते हैं। और यहाँ पर कुछ कटिंग्स मैंने देखिए पहले भी लगाई हुई हैं। लगभग इस कटिंग को लगाए हुए मुझे दो हफ्ते हो चुके होंगे। और अब इसके अंदर देखिए ये एक न्यू लीव आ गई है और कटिंग भी जो है मेरी ये स्टेबल हो चुकी है। इस वाली के अंदर भी मुझे यहाँ से ग्रोथ जो है वो दिखाई दे रही है। अगर ख़राब आपकी कटिंग्स को ख़राब होना होता है तो एक दो हफ्ते के अंदर ही जो है ये नीचे से ब्लैक होकर जो है वो ख़राब होने लगती हैं। यहाँ पर भी मैंने जो कटिंग्स लगाई थी वो सॉफ्ट कटिंग बिल्कुल लगाई थी। मैंने तो पूरा एक ब्रांच कट किया था अपने प्लांट का, लेकिन मैंने ये ऊपर की टिप्स जो हैं दो मुझे मिली थी उस ब्रांच के अंदर, वही मैंने जो है लगाई थी। और ये मेरा पॉट है जिसके अंदर मैंने शामनी का पौधा डाल रखा है और उसमें मैंने देखिए पालक के बीज भी लगाए हैं और बीच बीच में मैंने ये कटिंग भी डाल दी है। ऐसे ही मैं अभी इसके साथ भी करूँगा। यहाँ पर भी देखिए मैंने जो है वो कुछ कटिंग्स ले ली हैं, ये इस तरीके से। ये मैंने अपने जो मदर प्लांट मैंने आप लोगों को दिखाया उससे लिया हुआ है।
और ये मैंने पिंक कलर का मेरे पास एक hybrid hibiscus है, उससे ले रखा है। और दो दो कटिंग मैंने दोनों से ले लिया है। और मैंने कटिंग के निचले पोर्शन पे जितनी लीव्स थी उन सभी को जो है हटा दिया है, क्योंकि है क्या कि इन्हीं लीव्स से जो है नीचे का जो नोड है यहीं से रूटिंग जो है अच्छी होती है। हालांकि जो गुड़हल का पौधा होता है उसकी जो ये स्किन्स होती हैं यहाँ से भी इसके अंदर रूटिंग होती है। मैंने इनके अंदर देखिए 45 डिग्री एंगल का कट भी लगा लिया है और किसी भी तरीके के रूटिंग हार्मोन का इस्तेमाल नहीं करूँगा। बस ये ऊपर की जो स्क्रीन है, मतलब स्किन है इसकी, इसको थोड़ा सा रब कर दूंगा, क्योंकि ये सेल्स जब थोड़ा डैमेज होती हैं तो उसके बाद ये जब न्यू सेल्स बनाती हैं उसी के साथ साथ जो है इनका रूटिंग का भी प्रोसेस जो है बहुत ही ईजिली शुरू हो जाता है। तो जब भी कटिंग लगाइए इस चीज़ को हल्का हल्का जो है वो ज़रूर कर लीजिए, बहुत ही जेंटली रब करना है, ऐसा नहीं कि पूरा आप स्किन को ही निकाल दीजिए ऊपरी। तो ये हल्का सा मैंने कर लिया। और उसके बाद जो है मेरे पास है साफ का फंगिसाइड। ये फंगिसाइड जो है मैं इस तरीके से ये कटा हुआ पोर्शन जो नीचे वाला है यहाँ पर ऐसे अच्छे से लगा दूंगा, क्योंकि है क्या कि मैक्सिमम जो हमारी कटिंग्स होती हैं वो जो है फंगस लगने की वजह से ही ख़राब होती हैं। अगर फंगिसाइड लगा होगा तो ये फंगस का शिकार नहीं होंगी और हमारी कटिंग्स जो हैं वो बहुत ही ईजिली जो है वो चल जाएंगी। उस और यहाँ पर बिना किसी रूटिंग हार्मोन के इस्तेमाल किए मैंने सिर्फ जो है ये साफ़ का फंगिसाइड मेरे पास था, वही मैंने अपने कटिंग के निचले हिस्सों पर जो है वो लगा दिया है। आप चाहें तो जो है इसकी जगह पे हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद मुझे जहाँ कहीं भी पॉट्स के अंदर जगह मिलेगी मैं एक हल्का सा जो है होल बनाऊंगा। बाद में जो है जब इनके अंदर ग्रोथ शुरू हो जाएगी तो मैं इनको निकाल लूँगा, क्योंकि हमारे पॉट जो परमानेंट प्लांट हैं इस तरीके से अगर हम कटिंग वगैरह उनके अंदर अभी लगा कर रखेंगे तो उनसे हम टच में भी रहेंगे, उनको भी हम देख सकते हैं कि उनके अंदर कोई समस्या तो नहीं चल रही है या फिर जो है हमारे प्लांट ठीक ठाक हैं या नहीं। तो इस तरीके से जो है वन बाई वन मैं सारी कटिंग्स जो हैं इसी तरीके से जो है इन पॉट्स के अंदर डाल दूँगा। तो ये है hybrid hibiscus को लगाने का बहुत ही आसान तरीका। अगर आप चाहें रूटिंग हार्मोन का इस्तेमाल करने के लिए तो आप जो है आपके घर में शहद बहुत आसानी से मिल जाएगी। तो जो मैंने पार्ट आपको रब करके दिखाया, मतलब जहाँ पे कट लगाया है वहाँ पे भी लग जाए, और साथ ही साथ जो पार्ट मैंने रब करके आप लोगों को दिखाया है वहाँ पर आप थोड़ा शहद लगा दीजिए। और शहद के साथ साथ जो है आप के घर में दालचीनी होगी उसको लगा दीजिए, या फिर आप दोनों ही मत लगाइए तो आप उसकी जगह पे जो है आपके घर में एलोवेरा जेल होगा, पत्तियों के अंदर से जो निकलता है, मतलब लसलसा सा पदार्थ, उसको लगा दीजिए और उसको लगाकर इन कटिंग्स को लगाइए, बहुत आसानी से ये कटिंग्स चल जाएंगी। हालांकि मैंने तो अपनी ये जो दो कटिंग्स लगाई थी इनके अंदर कुछ भी नहीं लगाया था, फंगिसाइड का भी इस्तेमाल नहीं किया था, लगा दिया था।
लेकिन आप फंगिसाइड का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कटिंग्स लगाइए, क्योंकि एक दो कटिंग लगाने पर हो सकता है कि आपकी ख़राब भी हो जाए, लेकिन जब आप ज़्यादा से ज़्यादा कटिंग लगाएंगे तो उसमें अगर कुछ ख़राब होंगी तो कुछ सक्सेसफुल भी हो जाएंगी। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.